कई लोगों को शिकायत रहती है कि बेसन और सूजी के लड्डू बनाएंगे तो दांतों में चिपकता है, गले में चिपकता है, अच्छा नहीं बनता है। तो ये रेसिपी आपके लिए है। इस रेसिपी को आप पूरा देखिए। इस तरह से आप लड्डू बनाएंगे तो पहली बार में ही लड्डू अच्छे बनकर तैयार होंगे। कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ इसे मैंने बनाई हूँ। बिल्कुल भी न दांतों में चिपकेगा, न गले में चिपकेगा और टेस्टी बनकर तैयार होगा। चलिए इसे अब हम बनाते हैं। यहाँ पर हमने बेसन लिए है। चना दाल को चक्की पे पिसाए थे, थोड़ा दरदरा पिसा हुआ है। अगर आप मार्केट का बेसन ले रहे हो तो भी चलेगा, पर उसे छान कर लीजिए। मार्केट को बेसन को छानना ज़रूरी है क्योंकि इसमें गुठलियाँ होती है। यहाँ पर हमने दो कटोरी सूजी लिए है। ये महीन वाली सूजी है, रवा है, महीन वाला लेना है। और दो कटोरी यहाँ पर हमने चीनी, नॉर्मल चीनी को पीस लिए थे, तो इस तरह से पाउडर बन गया। अगर आप मार्केट का चीनी पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो फिर उसे आप छान कर लीजिए क्योंकि उसमें भी गुठलियाँ होती है। और यहाँ पर एक कटोरी घी है, घी को मेल्टेड लेना है, मेल्टेड घी एक कटोरी। फिर से आपको बता देती हूँ, दो कटोरी बेसन, दो कटोरी सूजी, दो कटोरी चीनी पाउडर और एक कटोरी घी है। परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आज हम लड्डू बनाएंगे। यहाँ पर हमने कढ़ाई रखे, कढ़ाई गर्म हो चुका है। उसमें पहले हम सिर्फ दो चम्मच घी का इस्तेमाल करेंगे। अब इसमें हम सूजी डालेंगे और एकदम धीमी आंच पर ही हमें सूजी को भुनना है। कम से कम अठारह से बीस मिनट हम सूजी को भूनेंगे। इसका कलर हमें बिल्कुल नहीं चेंज करना है, पर सूजी थोड़ा अच्छे से भुन जाए, इसमें से खुशबू आने लगती है तो पता चलता है कि सूजी अच्छे से भुनी गई है। अगर सूजी अच्छे से नहीं भुनी जाती है तो दांत में चिपकने लगता है, फिर लड्डू खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। इस बात का हमें ख्याल रखना है, इसलिए धीमी आंच पर ही भुनना है। मीडियम आंच पर भुनेंगे तो जल सकता है और खाने में लड्डू बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए अठारह से बीस मिनट धीमी आंच पर चलाते हुए हम सूजी को अच्छे से भून लेंगे और कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है। देखिए सूजी भुनी जा चुकी है। अब उसी कढ़ाई में हम बेसन को भूनेंगे। बेसन भूनते समय पहले घी का इस्तेमाल नहीं करना है, पहले हम बेसन डालेंगे, बाद में हमें घी का इस्तेमाल करना है और धीमी आंच पर इसे अच्छे से भुनना है। बेसन की भी भुनाई हमें बहुत अच्छे से करनी है। अगर बेसन अच्छे से नहीं भुना गया तो गले में चिपकता है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। एक ख़ास टिप्स और ट्रिक्स मैं बताऊंगी आपको कि आप सूजी और बेसन के जब लड्डू बनाएंगे तो न दांत में चिपकेगा और न ही गले में चिपकेगा। खाने में बहुत अच्छा लगेगा। जो भी आपके हाथ के लड्डू खाएंगे आपसे बार-बार मंगवाएंगे, कहेंगे बना कर दीजिए, बहुत अच्छा लग रहा है खाने में। अब इसमें हम घी डालेंगे, कम से कम पाँच से छः चम्मच घी डालना है। सारा घी हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा घी डालना है और बेसन को भुनना है। बहुत ही टेस्टी लड्डू बनकर तैयार होता है, ना दांतों में चिपकेंगे ना ही गले में चिपकेंगे। बस इसकी भुनाई हमें बहुत अच्छे से करनी है, धीमी आंच पर भुनना है। अब इसमें हम घी और डालेंगे।
एक साथ में सारा घी नहीं डालना है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। घी सारे लग जाएंगे पर थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। पाँच से छः चम्मच घी हमने फिर से यूज़ किए हैं। फिर इसे वापस से अच्छे से मिक्स करके भुनेंगे। चलाते हुए इसे भुनना है अच्छे से, चारों तरफ से बेसन को चलाते हुए हम भून लेंगे। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी, थोड़ा सा इसका कलर भी चेंज हो जाएगा, तब तक इसे हमें भुनना है। अब इसमें हम थोड़ा सा घी और डालेंगे। ऐसे चार पांच बार में घी डालकर थोड़ा थोड़ा घी डालना है और इसे भुनना है। एक साथ में सारा घी नहीं डालना है, इस बात का ध्यान रखना है। देखिए अभी सारा घी ख़त्म हो गया। जो एक कटोरी घी लिए थे हमने, उससे दो चम्मच सूजी में घी गया, बाकी सारा घी हमने इसमें डाल दिए। बेसन में सारा घी चला गया है, पर थोड़ा थोड़ा करके चार पांच बार में हमने घी का इस्तेमाल किए है। इसे अच्छे से देखिए भून रहे हैं। देखिए इस तरह से स्पैचुला से करेंगे तो देखिए सारे इसके लम्स बिल्कुल भी गुठलियाँ गुठलियाँ कुछ नहीं रहनी चाहिए। बेसन में गुठलियाँ नहीं थी, अगर हम कंटिन्यू इसे चलाते रहेंगे तो बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं होती हैं। देखिए स्पैचुला से इस तरह से करेंगे, देखिए चिकना हो रहा है, इसका मतलब घी रिलीज़ हो रहा है। मैं आपको याद दिला दूँ, आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो Cook with Manorama चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी मज़ेदार नई नई आने वाली रेसिपी के लिए। एक बार आप इस तरह से सूजी और besan ke laddoo बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है। फिर आप कभी मार्केट से लाएंगे नहीं, घर में ही बनाएंगे, इतना टेस्टी बनता है। बेसन में से खुशबू आने लग जाए, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए, उस वक्त हम इसमें सूजी डाल देंगे। भुनी हुई सूजी डाल देना है और अच्छे से मिक्स करना है। इसे भी कम से कम तीन से चार मिनट हम चलाते हुए भूनेंगे। सूजी और बेसन को साथ में तीन से चार मिनट एकदम धीमी आंच पर चलाते हुए भुनना है, ताकि सब अच्छे से मिक्स हो जाए। एक बार आप इस तरह से बेसन और suji ke laddu ज़रूर बनाइए, घर में सबको बहुत पसंद आएगा। छोटी मोटी भूख हो, जब भी कुछ meetha khane का मन करे, आप डिब्बे में से निकाल कर खा सकते हो। कम से कम एक से दो महीना लड्डू चलेगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। देखिए सब अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसे हमने तीन से चार मिनट अच्छे से धीमी आंच पर भून लिए हैं। अब इस पर थोड़ा सा ना छींटा मारना है पानी का, हल्का सा हाथों पे लेना है और छींटा मारना है। छींटा मारने से ऐसा होता है कि ये बिल्कुल भी जो बेसन है इसके लड्डू हम खाएंगे तो गले में बिल्कुल नहीं चिपकेगा। आप इसमें दूध का भी छींटा मार सकते हो, पानी का भी मार सकते हो, पर ज़्यादातर आप पानी का ही मारिए, दूध का छींटा इसमें मत मारिए, क्योंकि ज़्यादा हमें पानी डालना नहीं है, हल्का सा सिर्फ छींटा मारना है बस। देखिए अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे चलाते हुए। कम से कम एक मिनट तक कंटिन्यू हमें चलाना है, क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है। अगर ऐसे ही छोड़ देंगे तो बेसन और सूजी जल सकते हैं, इस बात का हमें ख्याल रखना है। देखिए इसमें थोड़ी सी बाइंडिंग भी आ गई है, देखने से ही पता चल रहा है। अगर कम बाइंडिंग होगी, नहीं आएगी, तो हम बाद में घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए एक मिनट हो चुका है।
अब इसमें हम अच्छे फ्लेवर के लिए, खुशबू के लिए इलायची का पाउडर डालेंगे। एक चम्मच इलायची पाउडर है, छोटी इलायची का पाउडर है और इसमें शुगर पाउडर डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। गरम में ही इसे करना है। जब हम गैस बंद कर देंगे तो एक मिनट तक कढ़ाई में हमें चलाते रहना है बेसन और सूजी को। फिर उसके बाद में इलायची पाउडर और शुगर पाउडर डाल देना है। पूरी तरह से ठंडा होने के बाद नहीं डालना है क्योंकि गर्म रहेगा तो उसी में अच्छे से मेल्ट हो जाएंगे और इसे एक बर्तन में निकाल कर कम से कम एक से डेढ़ घंटे के लिए छोड़ देंगे। इसे हम ठंडा कर लेंगे। पूरी तरह से ठंडा कर लेना है। देखिए पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब हम इसे चेक करते हैं कि इसमें बाइंडिंग आ रही है कि नहीं, हम इसे लड्डू बांध सकते हैं कि नहीं। पहले हाथों से सब इसे अच्छे से अलग कर देंगे। अब बांध रहे हैं। अगर लड्डू बन गए तो अच्छी बात है, नहीं बने तो हम इसमें घी का इस्तेमाल करेंगे और इसे प्रेशर देकर बांधना है, हाथों से दबा दबा कर बांधना है। देखिए इसमें लड्डू नहीं बन रहे हैं। अब इसमें दो से तीन चम्मच और घी की ज़रूरत पड़ेगी। दो चम्मच मेल्टेड घी हमने लिए है। ध्यान रहे घी मेल्टेड ही लेना है। इसे थोड़ा सा गर्म कर लेना है, फिर डालना है। इसे थोड़ा हम स्पैचुला से मिक्स करेंगे क्योंकि घी गर्म है तो इसलिए हाथों से नहीं करेंगे। मिक्स करते करते अपने आप ये ठंडा हो जाएगा। देखिए अच्छे से सब मिक्स हो गया है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर बनाएं। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिए। अब इसे हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि घी ठंडा हो चुका है। सब हाथों से अच्छे से मिक्स करना है। अब इसके हम लड्डू बांधेंगे। जितना बड़ा आपको लड्डू बांधना है उस हिसाब से आप लीजिए और उस हिसाब से लड्डू बांधिए। बड़ा छोटा अपने हिसाब से बांधिए। देखिए इसमें अब बाइंडिंग आ रही है। सिर्फ दो चम्मच हमने घी का इस्तेमाल किए कि बाइंडिंग आ गई है। इस तरह से हम प्रेस दे के बांधेंगे तो अपने आप इसमें से घी रिलीज़ होता है। अब अच्छा दिखे इसलिए मैं यहाँ पर बादाम के टुकड़े लगा रही हूँ। एक बादाम के दो टुकड़े कर ली हूँ। आप पिस्ता का भी लगा सकते हो या तो ऐसे ही बनाइए। सिर्फ अच्छा दिखने के लिए मैं यहाँ पर बादाम का एक टुकड़ा लगा दी हूँ। देखिए कितने अच्छे से लड्डू बन चुके हैं। देखिए दिखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसे हम थाली में रख लेंगे। ऐसे ही सारे लड्डू हमें बनाकर तैयार कर लेने हैं। आसानी से बन जाएंगे। एक कटोरी घी लगा है और दो चम्मच घी ऊपर से हमने डाले हैं। सारा मेजरमेंट हमें एक ही बर्तन से करना है, इस बात का ध्यान रखना है। आप कटोरी, गिलास, कप जो भी ले रहे हैं उसी से एक ही बर्तन से सारा मेजरमेंट करेंगे तो बिना किसी तकलीफ़ के, बिना किसी झंझट के आप इस तरह से टेस्टी लड्डू बना सकते हैं जो ना ही दांतों में चिपकेगा और ना ही गले में चिपकेगा, इतना टेस्टी बनता है। सारा लड्डू देखिए हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। बहुत ही अच्छे लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए वाह क्या लड्डू बने हैं। देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, यकीन मानिए खाने में भी उतना अच्छा लगता है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ।